मध्य प्रदेश के सीधी पेशाब कांड के बाद आदिवासी समुदाय के युवकों से अत्याचार का एक और मामला सामने आया। इंदौर में आदिवासी समुदाय के दो भाइयों के साथ बेरहमी से मारपीट की गई। पीड़ितों में एक नाबालिग है। इस मारपीट का Video Social मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। पुलिस ने सभी तीन आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया। बता दें कि ट्विटर तमाम ऐसे Social मीडिया प्लेटफॉर्म जिस पे वीडियो शेयर हो सकते हैं, वहां पर जमकर इस Video को शेयर किया जा रहा है। प्रतिक्रिया आ, लोग दे रहे हैं, यूजर्स कमेंट कर रहे हैं। वहीं आपको बता दें कि ये घटना शुक्रवार सात जुलाई को राऊ थाना क्षेत्र की है। पीड़ित युवक धार जिले के मांडल क्षेत्र का रहने वाला है। ये दो भाई थे जो इंदौर में ट्रेजर फैंटाइजी में मजदूरी करते हैं। सात जुलाई की शाम दोनों मजदूरी के बाद बाइक पर सवार होकर वापस जा रहे थे। इसी दौरान तेज बारिश होने लगी, जिसके चलते इनकी बाइक गिर गई। वहां मौजूद गार्ड सुमित चौधरी ने बाइक हटाने को कहा। इस दौरान दोनों भाइयों का गार्ड के अलावा वहां मौजूद जयपाल सिंह बघेल और प्रेम सिंह परमार से विवाद हो गया। इस दौरान गार्ड ने अपने साथियों के साथ मिलकर दोनों भाइयों को गार्ड रूम में बंधक बना लिया। तीनों ने मिलकर आदिवासी भाइयों को बेरहमी से पीटा। आरोप है कि दोनों भाइयों के साथ करीब आठ घंटे तक मारपीट की गई। बता दें कि पीड़ित ने मीडिया को बताया कि हम दोनों को उन सब ने मिलकर बेहद मारा, बहुत पीटा। वो कुल छह लोग थे। हम रात को चार बजे किसी तरह वहां से भाग कर आए। इस घटना के मुख्य आरोपी सुमित चौधरी कहते हैं, ये हमारे ऊपर पत्थर फेंक रहे थे, हमें उस रास्ते से नहीं जाने दे रहे थे। इसी बात पर इनसे मारपीट हुई। इसमें पूरी गलती हमारी नहीं थी। वहीं इस घटना को लेकर विपक्षी पार्टी कांग्रेस राज्य सरकार पर हमलावर हो गई। मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और कांग्रेस नेता कमलनाथ ने ट्वीट किया, मध्य प्रदेश में आदिवासियों पर हो रहे अत्याचार सभी सीमाओं को लांघ गए। आदिवासी समुदाय की पीड़ा को व्यक्त करने के लिए शब्द नहीं। सीधी की घटना के बाद जिस तरह से इंदौर के राऊ क्षेत्र में दो आदिवासी बच्चों की बेरहमी से पिटाई का Video सामने आया, उसे देखकर रूह कांप जाती है। क्या भाजपा के कुशासन ने समाज में इतनी घृणा घोल दी है कि कुछ लोग आदिवासी समुदाय और अन्य वंचित समुदाय से नफरत करने लगे हैं और उनका उत्पीड़न करने के लिए सारी हदें पार कर रहे हैं। इस घटना पर पुलिस का क्या कहना है वो भी आपको बता दें। घटना को लेकर डीसीपी आदित्य मिश्रा ने कहा कि मामला सामने आने के बाद पुलिस ने तत्काल एक्शन लिया। मुख्य आरोपी सुमित चौधरी समेत उनके दोनों साथी जयपाल और प्रेम सिंह को गिरफ्तार कर लिया गया। वहीं दोनों पीड़ितों को इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया। उनकी हालत स्थिर है। इससे पहले राज्य के सीधी जिले में एक आदिवासी समुदाय के आदमी पर पेशाब किए जाने का मामला सामने आया था, जिसके बाद आरोपी pravesh shukla को गिरफ्तार कर उस पर एनएसए लगा दिया गया था। साथ ही राज्य सरकार की तरफ से पीड़ित को आर्थिक सहायता भी प्रदान की गई थी। इस मामले के बाद cm shivraj singh चौहान ने कहा था कि इस तरह की घटनाएं बर्दाश्त नहीं की जाएगी और कुछ दिन बाद ही इस तरह की बेरहमी से मारपीट का Video सामने आता है।